आज का मेरा जो वीडियो है विशेश विशे़ पड़ नहीं है मैं आभी कुछ कमेंट डेख रहे कि फाले देने वाली हूं यह वीडियो बहुत ही informative रहेगा फायदे बंदी रहेगा आप लोगों के लिए कर जानना चाहते हैं फायदे उठाना चाहते हैं क्या पता आपका सवाल हो तो इस वीडियो को जरूर देखिए का अंते तक तो पहला सवाल किसी ने comment section में मुझसे पूछा है कि मैस्टरबेशन छोड़ने के बार कि नाइट फॉल बढ़ जाता है जी हां बिल्कुल ऐसा होता है और ऐसा क्यों होता है क्योंकि अभी तक आप खुद से हिला रहे थी तो आपके शरीर में कुछ बचता नहीं ता शेष रात को बाहर निकलने के लिए नाइट फॉल के आपका शरीरी से समझने में अभी असमर्थ है धीरे धीरे जैसे वो इस बदलाव को चेंजिस को समझ जाएगा वो अडाप्ट कर लेगा उस एटमस्फेर को अडाप्ट कर लेगा और खुद बखुद यह जो चीजे हो रहे हैं नाइट फॉल आपको जादा हो रहा है यह ध जा लेगा तो आप टेंशन बिलकुल मतलेजिए डूसरा सवाल आइट्फॉल होने से के स्पॉल काउंट में फर्क पड़ता है अगर आपका नाइट फॉल नारमल हो रहा है तो कोही फर्क नहीं पड़ाएगा लेकिन अगर नाइट्फॉल अबनॉर्मल है तो स्पॉलिटी जरेंगे दिक्रीज होती है अब यह नॉर्मल नाइट भॉल क्या होता है मैंने बताया है इस वीडियो में शायद आपने वीडियो नहीं देखा होगी लिटार इमपरस्छं को नहीं देखियो ऑगी जहीं तेसरा सिमें मैं यवा ईंफेक्षिन is aus किसी भी वज़ भजा सकता है पहला तो जही होती है और आप उपने साफ सफाईपान uncom modelo जिसके वज़े से लिंक की चारोर नहीं भुए उट है गो झाते है जिसे conceptijo अगर आप उपने पीनिस की साफ सफ सफाईन नहीं रखेंगे तो infection होने की chances बने रहते हैं लिंक की साफसफाई कैसे रखे उसे सेहत मंद कैसे बना है इस वीडियो को देखा आपने नहीं देखा तो जागे ये वीडियो देखिए इसमां मैंने बताया है के लिंक को सेहत मंद रखने के लिए क्या-क्या उपाई करने चाहिए मैं, मैं, आपकी तरह मुझे बात करना सीखना है, आपकी तरह की शैली में मुझे बोलना सीखना है, क्या करना होगा, नकल करनी होगी क्या लड़किया masturbate करती हैं बिल्कुल करती हैं लेकिन comparison of लड़कों के संख्या कमी पाई जाती है ऐसी लड़कियों की जो masturbate करती है मैं आपने एक वीडियो डाला था शॉर्ट वीडियो जिसमें आपने शारीडिक और मानसिक वाली औरत के बारे में बताया था आप कोन सी हैं जो मुझे तीन साल जब फॉलो कर रहे हैं उन्हें मुझे पताने की जुरूरत नहीं है कि मैं कोन सी हूं क्योंकि maximum लोग समझ चुक आपका नजरिया क्या है हर इंसान का नजरिया देखो अलग अलग होता है कोई भी अपना नजरिया किसी के ओप नहीं सकता उसे समझा नहीं सकता कोई इंसान किसी भी चीज को जो देखेगा वो वही देखेगा जो देखना चाहता है अब आप उस चीज में क्या देखना चा या भोग ही रहे है गाड़ी BMW लेने है जब कि अल्टो से भी काम चल सकता है मंजिल पे तो वो भी पहुंचा देगी ना लेकिन फिर भी BMW चाहिए क्यों भोगना है लगजरी भोगनी है अराम दायक सुख वो लॉंग ड्राइब का सुख भोगना है कमर में दर्द होना नहीं च जब गाड़ी चलाओं तो comfort चाहिए लगजरी चाहिए आराम चाहिए सुख चाहिए भोग नहीं है ना जितनी महंगी गाड़ी उतनी जादा फैसिलेटीज और उतना जादा सुख भोगी तो रहे आप और कर क्या रहे है इस संसारिक जीवर में हर इंसान भोग विलास में ल इस भोग विलास का ही एक जामपल है आप इसे अपने हिसाफ से जैसे चाहिए वैसे समझ सकते हैं हर इंसान अपने जुरूरत के हिसाफ से इसमें घुसा हुआ है कोई पैसे की वज़े से किसी को करना ही है किसी के शौक ऐसे है किसी को लगजरी नगजरी नगए करनी है कोई यूटिब का एल्गो नहीं हूँ वह एल्गो सपोर्ट नहीं कर रहा है जिसके वज़से आपको थामनेल इंप्रेशन नहीं पोस्ते और नॉटिफिकेशन नहीं मिलती और यही रिजन है कि फिर वीडियो पर व्यूज नहीं आपाते हैं सेम टाइम पे जब वीडियो डलती है नॉटिफिकेशन नहीं जाती लोगों को जा अगर एक दिन के बाद रही है या साथ घंटों के बाद जा रही तो व्यूज भी तर उसी तरह से आएंगे ना इस चीज को कि इंस्टाग्राम पे में एक मिनिट के भी वीडियो डालती हूं तो एकदम से रं करती है व्यूज भर भर के आते हैं क्योंकि इंस्टाग्राम का जो अलगो अभी मेरो पर महरबान है सपोर्ट कर रहा है मुझे वो कब अपनी महरबानी खतम कर दे पता नहीं तो जब तक उसका अलगो मेरी वीडियो को सपोर्ट कर रहा है धूम बची सेम शकल सेम हेर स्टाइल सेम कपड़े पहन के वहाँ वीडियो बना देती हूँ लेकि वो सपोर्ट कर रहा है तो व्यूज आ रहे है लोगों तक पहुच रही है वीडियो प्रॉब्लम है वो यूटुब के अलगों के साथ है जो की सो गया मेरे नाम का मैं तो रोज वीडि